हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर App Sathi में मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि Phonepe के अंदर आप जो है वो biometric लॉक या कोई भी दूसरा लॉक, आपको अगर पासवर्ड रखना है, पैटर्न रखना है, तो वो लॉक्स किस तरीके से लगाए जाते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो दोस्तों चैनल को फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि इस वर्ष में इसका जो है वो एक अपडेट भी आया है, तो उसके बाद ये करना और भी ज्यादा आसान हो गया है। ये सेटिंग्स जो है वो पहले आपके सेटिंग्स वाले फोल्डर में जाकर के आपको अंदर मिलती थी, अब उनको बाहर ही निकाल दिया गया है। तो कैसे करना है चलिए देख लेते हैं। तो ये हम आ गए हैं Phonepe के अंदर। तो कई लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर ढूंढने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर कहीं मिल जाए या स्टोर्स में या इंश्योरेंस में, तो वहां पर तो वो वैसे भी नहीं मिलना है। आपको अगर वो चीज़ देखनी है तो ये वाला जो सेक्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये हम यहाँ पर आ गए और यहाँ पर देखिए जैसे ही ऐसे स्क्रॉल करते हैं तो ये देखिए screen lock, biometric and screen lock, setup password, blocked contacts, ये तीन चीजें आपको यहाँ पर दिख जाती हैं। तो screen lock को ही आप आपका इस एप्लीकेशन के लिए सिक्योरिटी लॉक बना सकते हैं। तो बेसिकली ये चीज जरूरी क्यों है? क्योंकि इन एप्लीकेशंस के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है, आपके बैंक अकाउंट से रिलेटेड पूरी इंफॉर्मेशन होती है। तो वो इंफॉर्मेशन अगर कहीं दुर्भाग्यवश आपका फ़ोन चोरी हो जाए और इन एप्लीकेशंस को कोई लॉक नहीं हो, तो फिर ये पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो किसी के भी हाथ लग सकती है। जैसा कि अभी अभी मेरे एप्लीकेशन में कोई भी सिक्योरिटी का कोई लेयर नहीं है। अब मैं इसको अगर बंद करता हूँ तो ये डायरेक्टली खुल रहा है। इसका मतलब ये है कि कोई भी आदमी अगर मेरा फोन यहाँ पर चोरी हो जाता है तो बड़े आसानी से यहाँ पर जो है वो एक्सेस कर सकता है मेरी सारी इंफॉर्मेशन को। तो उससे अपने एप्लीकेशन को, अपने अकाउंट को बचाने के लिए आपको इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो ये मैं अगर लगाता हूँ तो अभी मेरा जो स्क्रीन biometric लॉक है, यानी कि जो आ, मेरा थंब प्रिंट है या जो भी कोई Fingerprint आपने डाला हो, वो इस एप्लीकेशन के लिए भी लागू होगा। अब मैं इसको बंद करता हूँ, फिर से चालू करता हूँ, तो ये देखिए ये मुझसे Fingerprint Lock जो है वो पूछ रहा है, यानी कि मुझे अपना Fingerprint जो है वो इसके अंदर लगाना पड़ेगा। और एक्यूरेसी देखिए, अभी मेरे ही राइट हैंड का जो है वो यहाँ पर Fingerprint लगा हुआ है, लेकिन किसी स्पेसिफिक उंगली का ही लगा है। दूसरी उंगली अगर मैं लगाता हूँ नहीं होगा, दूसरे हाथ की दूसरी उंगली लगाता हूं नहीं होगा। तो ये इतना ज्यादा एक्यूरेट हो सकता है, तो you can trust on that. और ये खुल गया। इसी तरीके से आप जो है वो इसका एक खुद का पासवर्ड भी रख सकते हैं। कैसे? यहां पर जाइए, सेटअप पासवर्ड।
तो जैसा कि आपने देखा कि एक बार मुझे उन्होंने ओटीपी भेजा और उसके बाद जो है वो चार डिजिट का नया पासवर्ड अब मैं यहाँ पर डाल सकता हूँ। तो वो पासवर्ड मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए नीचे आया था your password is successfully set, और ये पासवर्ड भी आप उसका इस्तेमाल करके भी एप्लीकेशन को खोल सकते हैं। तो अब मैं इसको फिर से ये करूँ, मान लीजिए मेरे हाथ गंदे हैं तो यहाँ पर जो है वो मैं कोई अगर गलत Fingerprint भी लगाता हूँ तो ये देखिए ये पासवर्ड में जा सकता हूँ मैं, और ये पासवर्ड जो है वो मैं यहाँ पर एंटर कर सकता हूँ। तो फटाफट मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड एंटर कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों पासवर्ड मैंने एंटर कर दिया। अब मुझे खाली इसके ऊपर क्लिक करना है और ये मेरा एप्लीकेशन जो है वो खुल चुका है। तो ऐसे दो चार तरीकों से जो है वो आप आपका एप्लीकेशन बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर्ड रख सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। आपके कुछ सवाल हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप जरूर पूछ सकते हैं।